सुबह का समय था सभी लोग रोज की तरह अपने अपने काम में लगे थे कोई बालकनी में बैटकर अगबार पढ़ रहा था तो कोई पार्क में दौर लगा रहा था और कोई रेनकोट पहने ऑफिस जाने के लिए सड़क किनारे खड़े होकर सुमन किचन से प्रभाद के लिए नाश्टा राती है ये लो तुमारा नाश्टा तैयार है पर बारिश रुकने का नाम ही नहीं लेती प्रभाद नाश्टा करके जल्दी जल्दी ओफिस के लिए निकल जाता है तब ही काम वाली शकुंदला भी आ जाती है अब आ रही हो तुमारे साहिब ओफिस के लिए निकल भी चुके हैं उनके लिए नाश्टा मुझे बनाना पड़ा मैडम बारिश की वज़े से लेट हो गई हर जगा पानी भरा पड़ा है अच्छा अच्छा ठीक है जाकर काम करो सुमन और प्रभाद का एक बेटा भी है शौरे बारा साल का भारी बारिश की वज़े से आज उसकी स्कूल की छुट्टी है जो अभी सो रहा है और सुमन सोफे पर बैठी हुई टीवी देख रही थी अचानक ऐसी निउस देखकर वो हका बगका रह जाती है अभी अभी खाटी से निउस आ रही है कि यहाँ बादल भटा है और बादल भटने से कई लोगों की जान जा चुकी है इसने अब भयानक बार का रूप ले लिया है और ये शहर की तरफ बढ़ती जा रही है और हम सभी देशवासियों से अनुरोग करते हैं ये सब क्या दिखा रहे हैं अब मैं क्या करूँ मैडम क्या हुआ आप कुछ परेशान से दिख रही है शकुंतला तुम अपने घर जाओ अभी चल दी सुमन को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे घपराहट में वो इधर उधर खुम रहे थी मैडम जरा शान्त हो जाईए और बताईए क्या बात है अरे शकुंतला जरा टीवी में देखो न्यूस में बता रहे हैं कि पासवाली घाटी में बादल फटा है और बचाओ बचाओ सुमन बालकनी से बाहर जाकर देखती है तो बाहर का नजारा देखकर थर-थर कापने लगती है उसके सामने बाहर का सैलाब था और लोग उसमें आधे-आधे डूबे पड़े थे लोगों की गाड़ियां पानी में तैर रही थी तब ही प्रभात का फोन आ जाता है समन तुम तुम ठीक हो न और शौरे कहा है मैं ठीक हूँ शौरे भी ठीक है सोराय प्रभात आप जल्दी घर आ चाहिए न मुझे बहुत डर लग रहा है समन समन थोड़ा थैर रखो अपने आपको सभालो और मेरी बात ध्यान से सुनो मेरा ओफिस पानी से पूरा भरा बड़ा है और मैं आधा पानी में दूबा हुआ हूँ ओफिस की सारी फाइले पानी में तैर रही है मैं जल्दी यहां से निकलने की कोशिश करता हूँ तुम शौरे को जल्दी उठाओ और किसी सुरच्छे जगे पहुँचो ठीक है प्रभाद तुम अपना खयाल रखना और फोन करते रहना सुमन जल्दी जल्दी शौरे को उठाती है इतने में उसके घर में भी पानी भरने लगता है उठो बेटा जल्दी करो लो जैकेट पहनो और चलो मेरे साथ अरे मा क्या हुआ और ये हमारे घर में इतना पानी कैसे भरा शौरे बेटा ये पानी नहीं बाहर है हमारे शेहर में बाहर आई है और अभी हमें यहांसे निकलना पड़ेगा चलो मेरे साथ सुमन शौरे को घर से बाहर ले जाती है बसे डूबी पड़ी थी गाड़ियां पानी में खिलोनों की तरह तैर रही थी गाड़ी से जाना सुरक्षित नहीं है इससे हमारी जान जा सकती है हमें अब पैदल ही यहां से निकलना पड़ेगा मां हम यहां से निकल तो पाएंगे अरे भाईयों बिल्डिंग काली कर दो चल्दी करो चल्दी यह बिल्डिंग कभी भी ठेजाएगी सुमन बहल अच्छा हुआ आप पहले ही बिल्डिंग से बाहर आ गई यह बिल्डिंग कभी भी ठूट सकती है ए भगवान इस बिल्डिंग में कोई न हो मां जल्दी निकलो यहां से कोई तो मेरे बच्चे को ढूड़ दो मेरे बच्चा कहा गया भगवान रहम कर मेरे पर मेरे बच्चे को ढूड निकाल तो कोई अपना घर तोटने की वज़ा से हो रहा था इतने में वहां रेस्क्यू टीम भी आप पहुँचती है जो लोगों को बोट में विठा कर किसी उची जगा जहां पानी नहीं भरा था वहां पहुचा रहे थी वहां ओफिस में प्रभात अभी भी भसा हुआ था क्योंकि ओफिस का दर्वाजा पानी की वज़े से टाइट बंद हो गया था और ओफिस में काम करने वाले सभी कर्मचारी अंदर ही भस गये थे अरे अरे मर गया अरे मुझे किसी भी तरह यहां से निकलना ही है मेरी पत्नी और बच्चों का वहां क्या हाल हो रहा होगा नहीं नहीं सब ठीक ही होगा हाँ लिफ्ट से बाहर जाने की कोशिश करता हूँ प्रभात तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब क्या ऐसी हालत में तुम लिफ्ट से जाओगे तो उसी में फसे रह जाओगे हाँ तुम ठीक बोल रहे हो ये तो मैंने सोचा ही नहीं यार सीड़ी का इस्तेमाल करो और उपर छट पर चलो वहां हमें कोई ना कोई मदद जरूर मिलेगी शायद कोई रेस्क्यू टीम हमें देख ले और बचा ले आफिस के सभी लोग उपर छट पर चले जाते हैं और आसमान में उड़ते हेलिकॉप्टर से हाथ हिला हिला कर मदद मांगते हैं पर उनकी आवास कोई नहीं सुनता हर जगा हाहा कार मचा पड़ा था उपर हेलिकॉप्टर से लोगों को खाने का सामान दिया जा रहा था काफी लोगों को चोटे भी आई थी डॉक्टर उनके इलाज में लगे थे सुमन का बेटा शौरे काफी देर पानी में रहने की वज़े से उसे बहुत तेज बुखार था शौरे बेटा तुम तो काफ रहो और तुम्हें तेज बुखार भी है हमें जल्दी पानी से बाहर निकलना पड़ेगा मैं किसी से मदद मांगती हूँ कुछ दूरी पर सुमन को लोगों को बचाते हुए रेस्क्यू टीम के लोग दिखते हैं वो चिला कर उनसे मदद मांगती है माँ अब मैं जादा देर पानी में नहीं रह सकता महोट ठन लग रही है और चक्तर भी आ रहा है मुझे अभी घर पहुँचना है जल्दी सर आप नहीं जा सकते अगर आप गए तो आपकी जान को खत्रा है प्रभात को बोट से उसके घर तक ले जाते हैं पर वहाँ का नजारा देख कर वो हक्का बक्का रह जाता है क्योंकि जिस जगा वो और उसका परिवार रह रहा था वो बिल्डिंग अप पूरी ढह चुकी थे ये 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 क्यों मेरा घर मेरी पत्नी मेरा बेटा नहीं नहीं क्या नहीं हो सकता उन्हें कुछ नहीं हो सकता तभी पास वाली बिल्डिंग में खड़ा आदमी राकेश कुपता बोलता है प्रभात भाई तुम्हारे परिवार को कुछ नहीं हुआ ये बिल्दिंग तोटने से पहले वो दोनों यहां से निकल गए थे, बस मुझे इतना ही पता है राकिश भाई, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बताने के लिए, अब तब मैं उन दोनों को कहां ढूँँ, कहां ढूँँ चारो तरफ अफरा तफरी मची हुई थी, नदी नाले उफान पर थे, नदी का पुल भी तूट चुका था, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, जाए तो कहां जाए, तभी एक कुलिस वाला पानी में होते हुए उसके पास आता है वह शायद तुम्हारा परिवार तुम्हें मिल जाए, सर आपका शुक्रिया, मुझे यहां तक रेस्क्यू टीम ने पहुंचाया था, पर मैंने उन्हें यहां से जाने को बोल दिया, और बोलों मुझे यहां छोड़ कर जा चुके हैं, अब मैं वहां तक कैसे जाओ, इस ब कोई अपनों के लिए रो रहा था तो कोई अपने आश्याने के लिए, बाढ़ ने उनका सब कुछ बरबाद कर दिया, लोगों के बाढ़ के पारी में टीवी, फ्रेस, फरनीचर, गाड़ियां सब त्यारती नजर आ रही थी, तब ही प्रभात के पीछे से एक आवाज आती प्रभात, प्रभात तुम कहा चले गए थे, मुझे लगा आप हम कभी ने मिल पाएंगे भीगने की वज़े से शौरे को बहुत तेज बुखारे, चलो मेरे साथ आपको उसके पास ले चलो, शौरे पलंग पर लेटा हुआ था शौरे, मेरे बच्चे, पापा, पापा, आप कहा चले गए थे, मैं और माँ आपको कितना याग कर रहे थे, मैं आ गया हूँ ना, तुम अब जल्दी ठीक हो जाओ, तो हम यहाँ से निकल जाएंगे शौरे की तब्यत में पहले से सुधार आ जाता है, तो सुमन और प्रभात अपने बेटे के साथ उसके चाचा के घर चले जाते हैं और उनकी जान बच जाती है